सीरियल punyashlok ahilyabai के आज के एपिसोड में दिखाया जाता है, अहिल्या पक्षियों को पानी पिला रही होती है और यह देखकर मालेराव सोचता है कि हम कितना कम जानते थे, कितना कम समझते थे अपनी आई के बारे में, कितना कम आंकते थे अपनी आई को। वो कितनी महान है, वो केवल इंसानों के बारे में नहीं बल्कि पशु पक्षियों के बारे में भी कितना सोचती है। और तभी अहिल्या मालेराव की तरफ देखती है और बोलती है कि क्या हुआ मालेराव, ऐसे मुस्कुरा क्यों रहे हो? तो मालेराव बोलते हैं कि कुछ नहीं आई, हम तो बस अपनी गलती पर मुस्कुरा रहे थे, हमारी नादानी पर मुस्कुरा रहे हैं कि हमें कितनी देर के बाद आपके इस रोग के बारे में पता चला है, पर हम खुश हैं कि हमें पता तो चला। तो अहिल्या बोलते हैं कि क्यों ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो बेटा, मैं जानती हूँ कि मेरा मालेराव नादान है, चंचल है, जिद्दी है, लेकिन तो मालेराव बोलते हैं कि अच्छा, लेकिन आपका मालेराव जैसा भी है बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई हैं, इसलिए आपको यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। तो अहिल्या बोलती है कि अब आई गई हूँ तो थोड़ी देर के लिए रुक जाती हूँ। वैसे मालेराव, क्या तुम्हें पता है कि इंसान को शक्ति प्राप्त करने के लिए सबसे अच्छी ऊर्जा कहाँ से मिलती है? कुदरत से, प्रकृति से मिलती है। हम इंसान, ये पक्षी, ये हवा, ये पानी, ये आसमान और सूरज, हम सब प्रकृति के अंग हैं। हमें दुख तकलीफ चाहे किसी भी वातावरण में क्यों ना मिले, मगर सुख प्रकृति के साथ रहकर ही मिलता है। और तभी अहिल्या मालेराव की तरफ देखती है और बोलती है कि अब क्या हो गया मालेराव? तो मालेराव बोलता है कि आई, हम अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानते हैं कि एक आई के रूप में आप हमें मिली, एक पद प्रदर्शक और एक गुरु मिली। तो अहिल्या बोलते हैं कि मैं किसी के क्या गुरु बनूंगी मालेराव, लेकिन गुरु के बिना ज्ञान कहाँ। मुझे भी बहुत सारे गुरु मिले, सबके सब श्रेष्ठ गुरु थे, जैसे तुम्हारे आजोबा साहब और जैसे तुम्हारे बाबा साहब। पता मालेराव, जब भी मेरे मन में कोई दुविधा होती थी, जब लाख कोशिशों के बाद भी कोई रास्ता नजर नहीं आता था, तब तुम्हारे बाबा साहब मुझे यहाँ पर ले आते थे, प्रकृति के बीचों बीच, और यहाँ आकर मुझे मेरी हर उलझन का हल मिल जाता था। वैसे मालेराव, तुम्हारे पास कोई जानकारी है? मेरा मतलब मालवा की कोई खबर? और तुम तुम्हारे दुष्यंत काका से मिलने गए थे क्या? शारजा ने मुझे बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी, ना जाने उसका परिवार कैसा होगा, तुम मिले उनसे? तो मालेराव बोलते हैं कि नहीं आई, हम नहीं जा पाए, क्योंकि युद्ध के बाद आपकी तबीयत खराब हो गई। और फिर तो अहिल्या बोलते हैं कि चंद्रावत के आक्रमण के बाद मालवा के लोगों का जीवन अस्त व्यस्त जरूर हुआ होगा, लेकिन अब ये तुम्हारा उत्तरदायित्व बनता है बेटा कि तुम जनता के बीच में जाओ और उनकी तकलीफों को समझो, अपनी प्रजा को समझो। तो मालेराव बोलते हैं कि हाँ आई, आप बेफिक्र रहो, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, प्रजा के लिए दरबार के दरवाजे हमेशा के लिए खुले हैं। तो अहिल्या बोलते हैं कि नहीं मालेराव, हमारी जनता हमसे इतना प्यार करती है कि हमारे हालात के रहते वो अपनी समस्या लेकर हम तक स्वयं नहीं आएंगे, इसलिए तुम्हें वहाँ जाना होगा, उनकी समस्याओं को समझना होगा, तुम्हें उन बेचारों की तकलीफों को जानना होगा, समझे बेटा? तो मालेराव बोलते हैं कि जी आई साहब, लेकिन आपके मन में क्या है? तो अहिल्या बोलते हैं कि जनता दरबार, जिसका नेतृत्व तुम करोगे, इसलिए जनता के बीच में जाओ और वहाँ जाकर जानो कि हमारी जनता कैसी है। तो मालेराव बोलते हैं कि जी आई साहब, हम जरूर जाएंगे। और इसके बाद दिखाया था मालेराव अहिल्या के साथ कक्ष की तरफ आने लगता है और तभी वो बोलते हैं कि आई, दादा साहब ने पुणे जाने से पहले दरबार में कुछ नियुक्तियां की है, आप उन पर मोहर लगाकर जनता दरबार की घोषणा कर दें। और तभी पास से यमुना बाई जा रही होती है और वो ये सब बात सुन लेती है। और इसके बाद दिखाया था मालेराव अहिल्या को लेकर कक्ष में आता है और बोलता है कि आई, आप कुछ दिन आराम कीजिए ना, हम मैना से कहते हैं कि जब तक आप पूरी तरह से स्वस्थ नहीं हो जाते वो आपके साथ ही रहे।
और तभी अहिल्या मालराव की तरफ देखने लगती है। तो मालराव बोलता है कि क्या हुआ आई, आपको कुछ कहना है? तो अहिल्या बोलते हैं कि मालराव, जब तुम चंद्रावत की कैद में थे ना, तब तुम्हारी चिंता मैना को बहुत सता रही थी। तुम्हारी सलामती के लिए वो छटपटा रही थी। पूजा पाठ मन्नत क्या कुछ नहीं किया उसने तुम्हारे लिए, और इस मुश्किल घड़ी में वो हमेशा मेरे साथ खड़ी रही, जी जान से लगी रही वो तुम्हारे लिए। जो भी हुआ हो, लेकिन वो तुम्हारे बारे में बहुत सोचती है मालराव। वो तुम्हारी पत्नी है बेटा, उसका ख्याल रखना। और इसके बाद दिखाया जाता है मालराव अपने कक्ष में आता है और तभी मैना मालराव को तैयार होने में उसकी मदद करती है। और तभी मालराव मैना बाई का हाथ पकड़ लेता है। तो मैना बोलती है कि आप क्या कर रहे हो, कोई देख लेगा। तो मालराव बोलता है कि वैसे हम आपको धन्यवाद कहना चाहते थे। तो मैना बोलते हैं कि धन्यवाद, किस बात का धन्यवाद? तो मालराव बोलता है कि हमें समझने के लिए कि आई साहब सही थी और हम गलत। और इसके बाद दिखाया जाता है यमुना बाई द्वारका बाई के पास आती है। तो द्वारका बाई बोलते हैं कि यमुना तुम्हें फूल लाने के लिए भेजा था, कहाँ रह गई थी? तो यमुना बाई बोलते हैं कि लेने तो फूल ही गई थी, लेकिन रास्ते में राजकुमार मालराव और छोटी रानी मिल गई। वो आपस में बातें कर रहे थे कि मल्हारराव सरकार ने पुणे जाने से पहले नई नियुक्ति का आदेश निकाला है। तो मेरे मन में भी विचार आया कि अगर इन नियुक्तियों में हमारे जावेद साहब का भी नाम होता तो, तो कितना अच्छा होता है ना। और इसके बाद दिखाया जाता है मालराव दरबार जाने के लिए तैयार होता है और तभी वो अपनी मोहर लेकर लेखा कक्ष में आता है और लेखाधिकारी से बोलता है कि हमने जनता दरबार के लिए जो आदेश दिए थे क्या वो सब तैयार हैं? तो लेखाधिकारी बोलता है कि सब कुछ तैयार है राजकुमार जी। और तभी मालराव उस पर अपनी मोहर लगाता है और तभी लेखाधिकारी मालराव को एक पत्र दिखाता है और बोलता है कि मल्हारराव सरकार द्वारा की गई नियुक्तियों का नियुक्ति पत्र है ये। मल्हारराव सरकार की तो इस पर मोहर लग चुकी है, बस आपकी मोहर लगनी बाकी है। तो मालराव बोलता है कि हमारी मोहर क्यों? तो लेखाधिकारी बोलता है कि इस समय आप दरबार के सर्वे सर्वा हैं, इन आदेशों को प्रभाव में लाने के लिए आपकी मोहर बहुत ज़रूरी है। तो मालराव उस पर अपनी मोहर लगा देता है, लेकिन वो देखता है कि उसमें गुनू जी का भी नाम होता है। तो मालराव बोलता है कि क्या इन कागजों पर दादा साहब ने खुद मोहर लगाई है? तो लेखाधिकारी बोलता है कि जी, ये पत्थर उनके अधिकारी द्वारा मिला था। तो मालराव बोलता है कि दादा साहब ऐसा कैसे कर सकते हैं? और इसके बाद दिखाया जाता है मालराव यह पत्थर अहिल्या को दिखाता है। तो अहिल्या सोचते हैं कि बाबा साहब ने ऐसा क्यों किया होगा? तो मालराव सोचता है कि आई हम भी यही सोच रहे हैं, पर अब इस पत्रिका का क्या करना है ये हम अच्छे से जानते हैं। और तभी मालराव वो पत्थर लेकर द्वारका बाई के पास आता है। तो द्वारका बाई बोलते हैं कि यहाँ अचानक आने का कारण? तो मालराव बोलते हैं कि एक कारण तो आपके पास ही खड़ा है और दूसरा कारण ये है। और तभी द्वारका बाई उस पत्थर को पढ़ती है और बोलती है कि ये तो बहुत ही खुशी की बात है, मल्हारराव सरकार ने जावेद साहब के दरबार में पुनः नियुक्ति कर दी है और जावेद साहब अब आप मालराव के सहायक बनकर दरबार के कामकाज में इनकी सहायता करेंगे। और यह सुनते गुरु जी बहुत खुश हो जाते हैं। तो अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह के अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।